हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class twelfth subject accountancy chapter issue of debentures from the book of T S Grewal का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 26 कराने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, ये है मेरे पास बुक क्लास ट्वेल्थ की टी एस ग्रेवाल की अकाउंटिंग फॉर कंपनीज वॉल्यूम टू का एडिशन 2021 है। ठीक है जी, इसका 26 क्वेश्चन रहता है अभी एक क्वेश्चन, उसके बाद टॉपिक चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन है Star Limited took over the assets of छः लाख साठ हज़ार एंड लाइबिलिटीज ऑफ अस्सी हज़ार। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको अभी करवाऊंगा, दो केसेस हैं इसके। ठीक है, ये क्वेश्चन ही एक करेंगे अभी हम, क्योंकि उसके बाद टॉपिक चेंज हो जाएगा issue of debentures as collateral security, ये मैं अगली वीडियोस में कराऊंगा। ठीक है जी, तो स्टूडेंट्स इससे पिछले जो 25 क्वेश्चन है मैं अपने चैनल में मेरी वीडियोस में अपलोड कर चुका हूं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वहां से वो क्वेश्चंस देख लीजिए। ठीक है जी, चलिए शुरू करते हैं। 26 क्वेश्चन, 26 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Star Limited took over the assets and liability. Star Limited ने कंपनी का नाम क्या है, स्टार लिमिटेड। ठीक है जी, उसने एसेट्स ली हैं छः लाख साठ हज़ार की और लाइबिलिटीज़, तो इसमें हमें बनाना है उसका जर्नल। ठीक है जी, पास द जर्नल एंट्रीज करने को बोला ना, तो जर्नल बनाने के लिए नेचुरली आपको पता फॉर्मेट तो चाहिए चाहिए, तो मैं यहाँ पे आपके लिए फॉर्मेट बना देता हूँ। ठीक है, अगर आप भी मेरे साथ क्वेश्चन कर रहे हैं तो फॉर्मेट बना लीजिए आप भी, या अगर बाद में करना है तभी फॉर्मेट बना लेना, क्योंकि बिना फॉर्मेट के क्वेश्चन इनकम्प्लीट रहते हैं अकाउंटिंग में। ठीक है जी, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सीरियल नंबर, क्योंकि डेट तो है नहीं इन क्वेश्चंस की, पर्टिकुलर्स। ठीक है जी, ये है लेजर फोलियो, उसके बाद है डेबिट रुपीज़, क्रेडिट रुपीज़। ठीक है जी, तो यहाँ से पहली एंट्री मैं करता हूँ, उसने क्या परचेज किया है, सन्ड्री एसेट्स, तो यहाँ आ जाएगा सन्ड्री एसेट्स अकाउंट डेबिटेड। ठीक है जी, एक लाइन छोड़ दीजिए क्योंकि हो सकता है इधर गुडविल आए या इधर कैपिटल रिजर्व आए, हमें नहीं पता होता ना अभी ऐसे क्वेश्चंस में। तो यहाँ आएगा सन्ड्री लायबिलिटीज, लायबिलिटीज कितने के हैं एसेट्स बेटे, छः लाख साठ हज़ार के, और लायबिलिटीज कितने की हैं, अस्सी हज़ार की। ठीक है जी, ओके। एंड उसके बाद वो क्या कह रहा है, परचेज कंसिडरेशन। ठीक है जी, ये आ गया साठ लाख साठ हज़ार, और purchase consideration was payable ten percent in cash and balance fifty four thousand के debentures हैं। तो इसका मतलब इसका जो परचेज कंसिडरेशन निकलेगा वो कैसे निकलेगा, परचेज कंसिडरेशन ठीक है जी, वो छः लाख के एसेट हैं और परचेज कंसिडरेशन यहाँ पे जो आएगा वो आएगा छः लाख का उसने गिवन है हमें। हमें कितना परचेज कंसिडरेशन गिवन है? छः लाख का। तो छः लाख तो हम यहाँ पे लिख लेंगे। टू किसके नाम से? मून लिमिटेड से। उसने किससे खरीदा है? मून लिमिटेड से छः लाख का कर लेंगे। ठीक है जी, तो यहाँ पे क्या आएगा, तो ये छः अस्सी हो गया, छः साठ है तो बीस हज़ार तो ऊपर आएगा, ये आ जाएगा गुडविल अकाउंट। ठीक है बेटे, गुडविल अकाउंट आ जाएगा क्योंकि हमें परचेज कंसिडरेशन यहाँ पहले ही पता थी। तो यहाँ पे लिख लेंगे being business purchased from Moon Limited. Okay जी, चलिए आगे बात करते हैं इसका केस वन की। केस वन में क्या होगा? केस वन में वो क्या कह रहा है, purchase consideration was payable in ten percent cash and balance in fifty four hundred debentures of hundred each. तो ठीक है, यहाँ पे फिर एंट्री क्या आएगी केस वन की? मून लिमिटेड, मून लिमिटेड को तो आपको करना ही करना है छः लाख से डेबिट। ठीक है जी, और बैंक से पैसे वो पे करने को कह रहा है कितने? साठ हज़ार। तो नेचुरली बाकी कितने बच गए? पाँच लाख चालीस हज़ार। उसके वो क्या इशू कर रहा है? उसके वो बारह परसेंट debentures इशू कर रहा है। ठीक है जी, डिबेंचर अकाउंट। तो ये फिफ्टी फोर हंड्रेड इंटू सौ करके पाँच लाख चालीस हज़ार आ गया। तो ठीक है, इस केस में एंट्री आएगी being ten percent amount paid and for balance debentures issued. ठीक है जी, सिंपल से नरेशन लिख लो, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। ओके जी, उसके बाद है केस टू। केस टू में क्या है, purchase consideration was payable ten percent in cash. ठीक है जी, यहाँ भी देने हैं, पर वो डिबेंचर कितने के इशू करने को कह रहा है, पैंतालीस सौ। तो ये इंटरेस्टिंग केस है, तो इसका मतलब बाकी फिर क्या हुआ, बाकी फिर सिक्योरिटी प्रीमियम में जाएगा। मून लिमिटेड डेबिटेड, ये कितना आ गया बेटे, इसको तो छः लाख ही पे करने हैं। टू बैंक में कितना आ जाएगा, टेन परसेंट, साठ हज़ार चला जाएगा। ठीक है जी, एंड कितने डिबेंचर इशू करने को कह रहा है, बारह परसेंट debentures इशू करने को कह रहा है ना वो, तो ये आ जाएगा पैंतालीस सौ इंटू सौ करके साढ़े चार लाख का। ठीक है जी, और बाकी क्या आएगा, टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व, तो ये आएगा पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ इंटू बीस रुपये, बीस रुपये ही आएगा ना, क्योंकि सौ रुपये का बीस परसेंट बीस रुपये बनेगा, तो पैंतालीस सौ इंटू बीस रुपये से मल्टीप्लाई कर दो, forty five hundred into twenty rupees को नाइन्टी थाउजेंड ये आ जाएगा ये। ठीक है जी, और ये बन गया छः लाख। ये देखिए जमा साढ़े चार लाख भी इसमें कर दो और जमा ऊपर वाला साठ हज़ार भी कर दो तो आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे being ten percent payment made and forty five hundred debentures issued at premium.
ठीक है जी, ये हमारा हो गया बस। ओके जी, परचेज परचेज कंसिडरेशन ये सिर्फ मैंने इन्फॉर्मेशन के लिए लिखा था, हमें कुछ नंबर ऑफ debentures निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि वो उसने ऑलरेडी दोनों केसेस में हमें गिवन थे, इसमें 5400 गिवन थे, इसमें 4500 गिवन थे। ठीक है जी, तो ये रहा ये आपका पूरा क्वेश्चन। मैं एक बार पूरा आपको दोबारा इसकी एंट्रीज बता देता हूँ, आप आराम से इसको समझ लीजिए। ठीक है जी, तो ये देखिए स्टार लिमिटेड ने सन्ड्री एसेट्स खरीदी थी, सन्ड्री लाइबिलिटीज़ भी उसने मान ली थी, उसकी मून लिमिटेड से बिजनेस खरीदा था 6 लाख का, और बैलेंसिंग फिगर के रूप में एंट्री किस में चली जाएगी, गुडविल अकाउंट में। और केस वन में वो कह रहा है कि 10% पेमेंट करने के बाद, मतलब साठ छः लाख में से साठ हज़ार पे करने के बाद बाकी 5400 के 100 रुपये के हिसाब से डिबेंचर इशू कर दिए। और केस टू में मून लिमिटेड ने बैंक से 10% पे कर दिए और debentures और सिक्योरिटी प्रीमियम उसने दे दिया। सिक्योरिटी प्रीमियम में एंट्री चली जाएगी ना, पैंतालीस सौ इंटू सौ करके साढ़े चार लाख और रिमेनिंग उसने प्रीमियम पे इशू कर दिया। ठीक है जी, तो स्टूडेंट्स ये था ये क्वेश्चन 26। I hope कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। इसी के साथ मैं ये वीडियो भी कंक्लूड करता हूँ। आप अगले क्वेश्चंस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को देखते रहिए। ओके जी, डन।